हाई एब्रिवन आदाप रसोई सल्यूसंस में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं जारखन का फेमस फुड उड़त डाल का बर्रा इसे बनाने के लिए हमें क्या-क्या चीज चाहिए आए जानते हैं हमने यहां पर उड़त डाल को भिंगा के पीस लिया है हमने उड़त डाल इस कटोरी से एक कटोरी ली है यहां पर हमने एक बड़ा साइच का प्याज इस तरह से बारिक काट लिया है यहां पर हमने थोड़ा सा उटा हुआ अधरक लिया है यहां पर तीन चार हमने हरी मिर्स इस तरह से बारिक पटी हुए लिए है नमक हम देंगे स्वाद के अनुसाद तो आईए बर्रा बनाना शुरू करते हैं यह देखिए यह पीशा हुआ दाल में हम अब सारे चीज को इसमें मिला के मिक्स करेंगे यह कटा हुआ प्याज अद्राग जीरा हरी मिर्च नमक हम देंगे स्वाद के अनुसाद फिर हम इसे अच्छी तरह से इस तरह से मिक्स करेंगे तेल को गरम होने के लिए चड़ाया था अब यह गरम है अब हम इसमें डालेंगे बर्रा अब हम इसे इस तरह से उठाएंगे पहले हम हाथ में थोड़ा पानी लगाएंगे फिर हम इस तरह से उठाएंगे अब फिर हम इसे तेल में डालेंगे और इसी तरह हम सारे बर्रा को तेल में डालेंगे हमने सारा बर्रा को इसमें डाल दिया है अब हम दोनों तरफ से इस तरह से सुनारा होने तक तलेंगे यह देखे अब यह दोनों तरफ से इस तरह से तल चुका है यह सुनारा दोनों साइड से हो चुका है अब हम इसे निकाल लेते हैं यह देखे हमने सारा बर्रा को तेल से निकाल लिया है अब हम आपको सर्व करके दिखाते हैं यह देखिए यह बर्रा बनके तयार है आप इसे हरी चेटनी के साथ खाये सौस के साथ खाये यह साम के समय खाने में बहुत ही जायकेदार होगा तो अगर आपको यह हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक करें सब्सक्राइब करें थैंक यू